उजेन जिले के नागदा में ग्रेसिम एंड्रस्टीज के सभी सफाई करमचारियों ने आंदोलन कर दिया कोई भी वरकर अपनी ड्यूटी पर नहीं पहुचा मजदूर अपनी मांगों को लेकर अड़े रहे ड्यूटी से ब्रेक महिने की पूरी हाजरी और बोनस बीस प्रतीशत नहीं मिलना इनकी मुख्य मांगे थी मैनेजमेंट ने बीच-बीच में इनसे संपर्क साथ नहीं कोशीज भी की थी पर विफल रहे इसी भी शहर यूँए कॉंग्रेस पार्टी के सुबह स्वामी और कॉंग्रेस पार्टी के जीला मंतिर रगुनाद बाबु सरकार ने मजदूरों की मांगों को मेनेजमेंट तक पहुचा आया जिसमें पूरे महिने डूटी पर अजामन्दी हुई और बाकी मांगों को भी जल्द पूरा करने का भुरूसत दिलाया गया है ग्रेसिव इंडेस्ट्री के अजय जेन ने बताया कि अगर मदूर हमसे बात कर लेते तो इतनी बड़ी बात ही नहीं बढ़ती फिलहाल मामला सांत करा कर सभी अपने अपने कारे पर लोड गए हैं नागदा से संजय सर्मा की रिपोर्ट प्रमु पेता नो इसकी पुंदो अत्ती वापस नहीं इसलिए हमारे जो प्रमिक भाई जो बाहर के उनको आप रिटन ना करें और प्रमु प्रूप से मजदूरों की दो बड़ी मांगे थी एक तो इनको इनको इनका रिटन बेवज़े रिटन किये जारी थी एक है महिने में आठ दस आजरी मिलनी थी और ब्रेक सेसे कर्दमी में करा है मेनेजमेंट से मेनेजमेंट से जब चर्चा हूई तो यह बात सामने आई कि जो सेनेटरीorkATA उन्हें में इनकी कि जो 40 की श्रेंथि उसको management ने कम करा है और अंदर जो 45 की श्रेंथि उसको कम करके 6 या 8 आधमी कम करें हम ने जब यह बूचा कि यह 6 आथ आधमी आपके त्वारा क्यों कम किये गए तो यह पर जो विस्षाजी जो प्रतिनिदित कर रहे थे, वो बोले मेरको इस बारे में पूरी जानकारी नहीं, मेरको दो दिन का समय तो में इसका ये जो चमवाली से 36 से 38 करने का काम है, वो किस कारण से हुआ मैं आपको बता दूँगा और ये इसको जल्दी हम खतम कर देंगे, दूसरी बात रिटन की थी जो हमारी माताय बेने जो अंदर काम करती है, उनको प्रात्मिक्ता कै आदार प्रादार प्राजरी दी जाएगी, और जो हमारे भाई लोगे जिनको हाजरी अगर वहान ही मिलती हे तो अंदर उज़योग में acaba फेक्ट्री में जाके उनको कारको, उनको रिटन नहीं किया जाएगा हाजरी उनको बराबर मिलेगी या यह तो यहां करें या अंदर